हेलो एवरीवन, इस वीडियो का टॉपिक है right angle check valve. Right angle check valve generally hydraulic equipment या पावर पैक में लगाया जाता है, जो कि किसी एक डायरेक्शन में फ्लो अलाउ करता है और रिवर्स में फ्लो को नहीं आने देता है। इसमें एक पॉइंट होता है या वर्ड होता है क्रैकिंग प्रेशर। क्रैकिंग प्रेशर होता है जो प्रेशर रिक्वायर वाल्व को खोलने के लिए या वाल्व को ओपन करने के लिए जो रिक्वायर प्रेशर की आवश्यकता होती है उसे क्रैकिंग प्रेशर कहते हैं, जिससे कि वो वाल्व को खोल सके और वो वहाँ से फ्री फ्लो अलाउ हो सके। तो इमेज में आप देख रहे हैं एक Right angle check valve का इमेज है, जिसमें एक आपको यहाँ पे कैप दिख रहा है। इस कैप को के अंदर ही जनरली एक स्पूल और उसके अंदर स्प्रिंग लगा होता है और ये एक 90 डिग्री का वाल्व होता है। इसमें ये 90 डिग्री इसका राइट एंगल इसलिए इसका नाम पड़ा है क्योंकि ये जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं कि 90 डिग्री में फ्लो अलाउ कर रहा है, इसलिए इसका नाम राइट एंगल पड़ा है। और इसके अंदर जैसे आप मैंने मैंने जो आपको दिखाया था कैप कैप के अंदर जो आपको स्पूल और और एक स्प्रिंग दिख रहा है वो इसके अंदर लगे होता है। और जैसे प्रेशर जहाँ से आता है तो उसे जहाँ रिक्वायर प्रेशर होने के बाद लिमिट आने के बाद वो उसे पुश करता है, जिससे कि अपना अपना वे जो होता है लिक्विड का जो वे खुल जाता है और वहाँ से फिर फ्लो अलाउ पास होने लगता है। तो इसमें जैसे आप देख सकते हैं कि ये स्पूल है और उसके अंदर का स्प्रिंग यहाँ से अपना फ्लो एंटर करेगा, लिक्विड इसमें इंटर करेगा और प्रेशर जब अपना पुश करने के बाद फिर यहाँ से अपना एग्जिट होने लगेगा, यानी फ्लो होने लगेगा। तो इसका ग्राफिकल सिंबल होता है इस टाइप से, वाई और अपने बीच में एक बॉल लगे रहता है जो कि वो अपना सीट में जाके बैठ जाता है और उसमें जब इस डायरेक्शन से अगर फ्लो आएगा तो फिर ये उसे बॉल को हटा देगा उस जगह से और फिर अपने वहाँ से फिर अपना फ्लो आगे बढ़ने लगेगा। और जब रिवर्स होगा तो ये बॉल वहाँ सीट में बैठ जाएगा और फ्लो को होने नहीं देगा। तो इसमें जो मॉडल नंबर होता है जनरली Yuken का मैं आपको बता रहा हूँ। तो Yuken में जैसे कि मॉडल नंबर जो होता है तो उसमें क्या-क्या उसके जो डिजिट होते हैं उसके क्या-क्या मीनिंग होते हैं उसके इस, इसमें देखते हैं। तो सबसे पहले जो एफ़ होता होता है तो वो स्पेशल सील्स का सिंबल है। तो उसमें जैसे कि स्पेशल सील जो फॉस्फेट ईस्टर टाइप के जो फ्लूइड होते हैं उसके लिए वो सील लगाया जाता है। तो जनरली ये बहुत ही कम यूज होते हैं। और जो अगला डिजिट जो सबसे कॉमन रहता है वो होता है सीरियल नंबर। सीरियल नंबर दिखाता है वो, जो कि जो डिजिट रहता है सी आर, सी आर अगर लिखा रहेगा तो वो सीरियल नंबर हो जाता है। और सी आर का मतलब होता है Right angle check valve.
उसका अगला जो जो रहता है अपना डिजिट वो रहता है टी मतलब वो दिखाता है अपना कनेक्शन, टाइप ऑफ कनेक्शन। तो टाइप ऑफ कनेक्शन कैसे रहता है, वहाँ पर रहेगा टी या जी। अगर टी रहेगा तो थ्रेड कनेक्शन होता है और अगर जी रहेगा तो सब प्लेट माउंटिंग होता है। और उसका अगला जो रहता है वो वाल्व साइज़ दिखाता है। तो जनरली इसमें zero three, zero six, one zero ये होता है। उसका अगला जो डिजिट होता है वो क्रैकिंग प्रेशर दिखाता है। जैसे कि इसमें आपको दिख रहा है जीरो फोर, तो जीरो फोर का मतलब होता है point zero four mega pascal या सिक्स पी एस आई. और जीरो सिक्स में और ऐसे सब में अलग अलग अपना रहता है उसका क्रैकिंग प्रेशर। और उसके फिर अगला जो रहता है वो है वो जैसे फिफ्टी जनरली सब में आखिरी में फिफ्टी रहता है तो वो डिजाइन नंबर होता है। फिर इसमें जो सब प्लेट मॉडल जो होते हैं उसमें जैसे थ्रेड जैसे होते हैं अलग अलग, इसमें जैसे तीन स्टैंडर्ड के हैं, तो जापानीज स्टैंडर्ड है, यूरोपियन डिजाइन स्टैंडर्ड है और अमेरिकन डिजाइन स्टैंडर्ड है। तो सबके जो वाल्व के मॉडल नंबर है उसके आधार पर जो थ्रेड साइज होते हैं वो इसमें अलग अलग होते हैं। जैसे C R G zero three है तो यूरोपियन डिजाइन में जैसे उसका आ जाएगा C R C R G M zero three fifty eighty, यानी कि उसमें थ्रेड साइज हो जाएगा three by eight B S P B S P thread female. और वैसे वही चीज़ अब अमेरिकन डिज़ाइन में आ जाएगा, उसका मॉडल नंबर थोड़ा चेंज हो जाएगा। जैसे फाइव जीरो एट जीरो जो था वो फाइव जीरो नाइन जीरो हो जाएगा और उसका हो जाएगा three by eight N P T N P T thread हो जाएगा उसमें। वैसे ही अपना जैसे जीरो सिक्स में three by four B S P thread का, जैसे यूरोपियन में B S P thread female आ जा रहा है, वैसे ही अमेरिकन डिजाइन में एन पी टी थ्रेड हो जा रहा है और सबका उसका मॉडल नंबर भी चेंज हो जा रहा है। उसके बाद फिर जो माउंटिंग बोल्ट होते हैं तो सबके जो माउंटिंग बोल्ट हैं जापानीज जो और यूरोपियन के जो बोल्ट हैं माउंटिंग बोल्ट उसके साइज एक जैसे रहेंगे और अमेरिकन के थोड़े चेंज रहेंगे। तो सबके मॉडल नंबर के हिसाब से सबका जैसे एम टेन बोल्ट लगेगा, फोर्टी फाइव लॉन्ग रहेगा, C R G zero six का जैसे रहेगा एम टेन बोल्ट लगेगा, फिफ्टी लॉन्ग रहेगा और सबके क्वांटिटी जैसे चार चार और सी आर जी टेन वाले के जो रहेंगे वो छः बोल्ट लगेंगे। तो इस वीडियो में जैसे हमने देखा कि Right angle check valve क्या होता है। जनरली मैंने इसमें आपको Yuken वाले में बताया मॉडल नंबर के हिसाब से सबके अलग अलग होते हैं। तो इससे आपको जानने में बहुत हेल्प होगी कि Right angle check valve का वर्किंग, उसका function क्या होता है और उसके मतलब कि उसका रीज़न, उसका मतलब लगाने का हमारा उद्देश्य क्या होता है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you.